Hello everyone, welcome to Easy Engineering Classes. So students, इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं why a cell is hexagonal in shape. कि जो हमने देखा था अभी, देखो प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि जो Cellular Network का आर्किटेक्चर होता है उसमें जो कवरेज एरिया होता है उसको डिफरेंट डिफरेंट सेल्स के अंदर हम डिवाइड करते हैं, एंड जो वो सेल्स होते हैं उसकी जो शेप होती है वो जनरली हम Hexagonal लेते हैं। तो उसके बारे में एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक हम आज डिस्कस कर रहे हैं। आपके एग्जाम्स में ज़रूर ये काम में आएगा कि जो वो सेल है उसकी शेप Hexagonal क्यों होती है। सो, बहुत छोटा क्वेश्चन भी आ सकता है, 2 से 3 नंबर का भी ये क्वेश्चन आ सकता है। So let's start the video. So in cellular system the land area is divided into regular shaped cells. कि जो लैंड एरिया होता है, पूरा कवरेज एरिया होता है ना, उसको हम एक रेगुलर शेप सेल के अंदर डिवाइड करते हैं। अब जनरली वो शेप किस तरह से हो सकती है, देखो शेप या तो आपकी स्क्वायर हो सकती है, शेप स्क्वायर हो सकती है, शेप सर्कल भी हो सकती है, शेप आपकी ट्रायंगल भी हो सकती है, Hexagonal भी हो सकती है। तो इनमें से कोई सी भी शेप आप ले सकते हो, ठीक है। So let me have this triangle also. Now why this hexagonal only, सिर्फ इस Hexagonal को ही क्यों चूज किया जाता है, ये बेसिकली आपका टॉपिक है, ये बेसिकली यहाँ पे क्वेश्चन है। तो उसको देखने से पहले ये देखो कि क्राइटेरिया क्या है शेल शेप का, क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। सबसे पहला क्राइटेरिया तो ये है कि एक ज्योमेट्रिक शेप होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ भी आर्बिट्रेरी आप बना दो, एक प्रॉपर ज्योमेट्रिक शेप होनी चाहिए। जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा कि स्क्वायर हो, सर्कल हो, Hexagonal हो या ट्रायंगल हो। Now area जो होना चाहिए उसका विदाउट ओवरलैप होना चाहिए। So area without overlap, overlapping नहीं होनी चाहिए। And third, area of coverage या area of cell should be maximum, maximum area होना चाहिए, ठीक है। ये तीन क्राइटेरिया होते हैं जिसके ऊपर डिपेंड करता है कि जो आपकी सेल है उसकी शेप क्या होगी। Now let us see this. अब देखो यहाँ पे जो हमने ये कहा कि ज्योमेट्रिक शेप होनी चाहिए, एरिया विदाउट ओवरलैप और area of shell should be maximum. अब इनमें से अगर मैं पहली दो कंडीशंस को लूँ ना, पहली दो कंडीशंस को, तो उन दो कंडीशंस को तीन प्रॉपर, अ, शेप्स हैं जो फुलफिल करती हैं, जैसे कि hexagon, square and triangle. Hexagon तो हम देख ही चुके हैं, तो हेक्सागन, स्क्वायर और ट्रायंगल, ये तीन शेप ऐसी हैं जिसमें कि ज्योमेट्रिक शेप भी है और ओवरलैपिंग नहीं होती। जैसे कि देखो स्क्वायर तो आप सिंपल इस तरह से बना सकते हो ना, एक सेल ये हो गया लेट अस से सी वन, Area of triangle, then area of square. Now out of these three you have to remember कि जो एरिया ऑफ हेक्सागन होता है ना वो सबसे ज़्यादा होता है। And if you remember the values also then it will be much better. So इसका जो एरिया है कंपेयर टू सर्कल बता रहा हूँ आपको 17.77 परसेंटेज होती है इन कंपेयर टू, हम किसके बता रहे हैं, सर्कल के कंपैरिजन में। ओके, सो सर्कल के कंपैरिजन में ये एरियाज की परसेंटेज है। स्क्वायर का होता है 63.7 परसेंटेज, नाउ हेक्सागन का होता है 83 percentage. So you can see कि जो हेक्सागन का एरिया है वो सबसे ज़्यादा होता है आफ्टर, आफ्टर सर्कल। सो सबसे ज़्यादा होता है सर्कल के बाद हेक्सागन का, और हेक्सागन के अंदर बाकी दो प्रॉपर्टीज़ भी फुलफिल होती है। कौन-कौन सी? एक तो no overlapping, no gap and proper geometric shape. तो इसलिए हम क्या करते हैं, हम हेक्सागन को as a cell shape choose करते हैं। Okay, so this is all for this particular video, जिसमें हमने बहुत ही शॉर्ट में ये समझने की कोशिश की है कि हम जो सेल का शेप होता है उसको हेक्सागन क्यों रखते हैं। So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please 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 like, share and subscribe. So like करो वीडियो को, शेयर करो वीडियो को और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को भी प्रेस करो। So thank you for watching the video. Okay.